हेलो दोस्तों, मैं हूँ शिवानी और स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। तो आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ ब्रेड और मूंग दाल से बनने वाले बहुत ही टेस्टी नाश्ते की recipe. ये नाश्ता खाने में बेहद टेस्टी लगता है और बनाने में भी काफ़ी आसान है। बच्चे बड़े सभी को ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा और आप इसको अपने बच्चे के लंच बॉक्स में भी डाल सकते हैं। तो आप लोग भी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके Bell icon को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कटोरी मूंग दाल। तो मूंग दाल को हम पहले ही से भिगो के रख दिए थे तीन घंटा के लिए और उसको पीस के भी रख लिए हैं, तो वो हम आपको दिखाते हैं। तो एक कटोरी मूंग दाल लेना है, उसको तीन घंटे के लिए भिगो के छोड़ देना है और उसका पेस्ट रेडी कर लेना है। तो ये देखिए पहले ही से हम पीस के रखे हैं, तो उसको हम साइड में रखते हैं। ये पीसे हुए मूंग दाल में अब हम ऐड करेंगे बारीक कट किया हुआ प्याज। तो यहाँ पे हम एक प्याज लिए थे जिसको कि एकदम बारीक कट करके इसमें डाले हैं। अब हम यहाँ पे आधा शिमला मिर्च लिए हैं, इसको भी बारीक कट करके इसमें डाल दिए हैं। और अब हम लेंगे इसमें हरी मिर्च। तो यहाँ पे दो हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप इसमें हरी मिर्च कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा चम्मच हम इसमें Chilli flakes भी डाल रहे हैं। आप चाहे तो सिर्फ एक मिर्च का भी इस्तेमाल करके बना सकते हैं और बच्चों के लिए बना रहे हो तो मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला, इसको चटपटा बनाने के लिए। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें कुछ भी नहीं डालना है, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स करना है सभी चीज़ों को। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिए हैं, पर इसमें थोड़ा सा कलर के लिए इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, आधा चम्मच से भी कम छोटे चम्मच से डाल रहे हैं। और हल्दी पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसका नाश्ता रेडी करेंगे। तो ये देखिए मिक्सचर जो है दाल का वो रेडी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसका नाश्ता रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे हम ले लेंगे ब्रेड। तो यहाँ पे हम चार से पाँच ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं, ये देखिए। और ये जो दाल का पेस्ट है वो ले लेंगे और उसका यहाँ पे Tomato ketchup और Green chilli sauce ले लिए हैं। आप इसमें शेजवान चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसके जगह पे। तो एक तरफ से अच्छे से इसके ऊपर हम Green chilli sauce लगा देंगे और उसके बाद ये जो दाल का पेस्ट है वो हम इसके ऊपर डालेंगे ब्रेड के ऊपर। तो यहाँ पे हम पूरे ब्रेड पे Green chilli sauce लगा दिए। अब हम इसमें से डेढ़ चम्मच ये दाल का पेस्ट लेंगे और इसको हम पूरे ब्रेड पे लगाएंगे अच्छे से। ये देखिए चम्मच की मदद से पूरे ब्रेड पे लगा देंगे। ना ही ज़्यादा मोटा लगाना है और ना ही ज़्यादा इसको पतला रखना है। ये देखिए इस तरीके से बस एक से डेढ़ चम्मच लेंगे, उसी में ये हो जाएगा। तो एक तरफ से लगा दिए, आप देख सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से एक तरफ लगा दिए। तो चलिए पहले हम इसको एक तरफ से सेकेंगे, तब हम दूसरे तरफ भी इसमें लगाएंगे। तो अब हम यहाँ पे पैन ले लिए हैं, उसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें ये ब्रेड डाल देंगे। तो जिधर से हम पेस्ट लगाए हैं उस तरफ से इसको इस तरीके से डाल देंगे, ये देखिए। और अब हम एक तरफ से Tomato ketchup लगाएंगे इसमें। तो यहाँ पे हम ब्रेड के दूसरे साइड से एक चम्मच Tomato ketchup लगा देंगे। आप Tomato ketchup या फिर Green chilli sauce के जगह पे आप इसमें शेजवान चटनी, मेयोनीज भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए एक चम्मच Tomato ketchup लिए हैं, चारों तरफ से अच्छे से फैला के इसमें लगा देंगे।
और उसके बाद इसके ऊपर हम डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच ये दाल का पेस्ट। अच्छे से डाल के फैला देंगे, तब तक नीचे जो है वो पक रहा है अच्छे से। तो ये देखिए पेस्ट को डाल के अच्छे से इसको फैला देंगे, ना ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला करना है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों दूसरे तरफ से भी हम इसमें दाल का पेस्ट लगा दिए। अब हम इसको एक तरफ से एक से डेढ़ मिनट तक लो फ्लेम पे ही पकने देंगे, क्योंकि दाल जो है वो कच्चा है तो अच्छे से ये पकेगा। तो चलिए इसको पकने देते हैं। जब एक से डेढ़ मिनट हो जाए तब इसके ऊपर से थोड़ा सा तेल डाल देंगे। आपका मन हो तो डालें, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पर डाल देंगे ताकि ये ज़्यादा टेस्टी बने। और अब हम इसको पलट देंगे। और ये देखिए दोस्तों एक तरफ से कितना प्यारा कलर आया, कितना अच्छा लग रहा है ये देखने में। तो इस तरीके से इसको थोड़ा सा दूसरे तरफ से भी हम इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से सेकेंगे, क्योंकि दाल जो है वो कच्चा है तो पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है इसको। तो दूसरी तरफ से भी पलट के हम इसको एक से डेढ़ मिनट तक सेक लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों इस नाश्ते को हम लो फ्लेम पे दोनों तरफ से अच्छे से सेक लिए हैं। दाल भी काफ़ी अच्छे से पक चुका है और कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। तो चलिए अब हम इस नाश्ते को एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए नाश्ते को भी हम इसी तरीके से बना लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों सभी नाश्ते को हम बना लेंगे। तो इस नाश्ते को कट करके सर्व करेंगे ताकि ये देखने में अच्छा लगे। तो ये देखिए एक नाश्ते को हम आपको कट करके दिखाते हैं और आप देख सकते हैं दोस्तों कट करने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में, एकदम सैंडविच जैसा बनता है ना, बिल्कुल उसी तरीके का लग रहा है। तो चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो इसको हम Tomato ketchup के साथ सर्व कर रहे हैं। आप चाहें तो इसको मेयोनीज, ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग भी इस ब्रेड और मूंग दाल की मज़ेदार सी recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार खाएंगे तो बार बार बना के खाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। Recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको आज की recipe कैसी लगी, Share कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।